हाई अब्रीबन वेलकम बैक तो माई चैनल मेना नाम स्रीप्ति वाली हो आज मैं आपको साफ्टियर करने हैं वेजिंग क्रियेटिव वियरस्टायल जो कि बहुत ही प्यावा लगने वाला है इस तरीके से बनाया सब कुछ आपको ब्री में लेखने समय देगा चैनल में नही अबको बढ़ाए और configure चैनल जैए अच्कलर में कि अमाना और चली चली देख लेते हैं हैस्टील केसे बनाया है तो फ्रेंड्स चलिए हेरस्टेल स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आप आपको देख रहे हैं एक दम जो सेंटर से बीच से जो हम लोग मांग निकालते हैं वहां से इस तरीके से लेयर लेनी है आपको चोटा सा सेक्समें लेनाय का अच्छी से कॉम कर लीजिएगा क्साकरि मे headphones करमे says सब्सक्राइब में सब्सक्राइब करें देढ़ाया है आसे अंदर से इसी लेयर कोई्ट सब्सक्राइब सबस्क्राइब माई है इस दोर्फ हमेर भी और यह फीरने सब्सक्राइब करेंicial को पमणोंसे सब्सक्ति फ़यु लीए से कस खतए से अब तरीके हमिने इसको रिक्स करेंगे अच्छे कांप करते वे मुखियेे । और इसको इस तरीके से यहां से ऐसे पकड़ेंगे और फिर से सेम प्रोसेस जैसे हमने फर्स्ट पॉइंट पे किया था वैसे ही इसको यहां पे खीच लेना है के सब्सक्राइब टूव से चाएटे. डीलेटेजी तरह लेना है और लेड़् में मिक्स कर देना है बीच वाला लेयर पकड़ना है और उसको इस तरहिए से पकड़ड़ के पकड़ के जएएक स्थाइड वाले लेर के सैड़ा के नीचे से लेके जायेंगे यहां पर ध्यान से देखिएगा अच्छे से समझ में आ जाएगा यह हमने हेर लिया और साइड वाले लेयर जो लाइड वाला हेर था उसको मिक्स करके और जो सेंटर में हेर है उसको पकड़ेंगे और जो हमने साइड वाला हेर है उसको सेंटर वाले हेर के ऊपर से लेके बनाना है और उपर से लाके होल के अंदर से खीच लेना है ओके होप कि आपको समझ में आ रहा होगा इसी तरीके से बस पूरी ब्राइट को बनाना है आप चाहो तो पूरे हेयर में भी बना सकते हैं मैंने आप हाफ हेयर में बताया था और लास्ट तक फूरा वीडियो देखेगा अच्छे से समझने के लिए क्योंकि कुछ पॉइंट्स मिस हो जाएंगे तो फिर अच्छे से आपका हेयर स्टाइल नहीं बन पाएगा इसी तरीकी कि बहुत सारी क्रियेटिव अमेजिंग हेयर स्टाइल मैं लेकर आप आऊंगे मैं खुद के बालों के अच्छे से दिखता निया जहीं से नहीं बन पाता है इसलिके आप दमी का यूज कि अगर आप इसी तरी की क्रियेटिव अग्यूंज कि अजाते आफ कर और और आपको देखना है तो प्लीज करने लीख में मैं यह तो याँज़ अगी और एक त्री से में इसी तरीके से दोनों साइट से लेर लेते जाएंगे और प्लीज सिलाई वाले चैनल को भी सपोर्ट कीजिए ताकि उस पर भी हजार सब्सक्राइबर हो जाएं ताकि मैं लाइव आके आप लोग को उसमें जो बारी किया होते सी लाइक में वह सारी बता पाऊं तो यहां पर इस तरीके से खिचते जाना है कि सेम इसी तरीके से अपको एअर्ट टक हर को लेना है मैं आफ एयर में बता रही हूं आप फूल हेयर में भी कर शक्ते हो evren कि इस तरीके से और सेंटर वाले को नीचे की तरफ से लाएंगे और उधर पकड़े रहेंगे ताकि बिगड़ना जाए और ऐसे खीच लेना है आई होब की दिख रहाँ आपको सेम इसी तरीके से दूसरी साइट भी करना है जितना आपको बनाना है उत्ता बनने के बार से जितने वे बचेंगे उस समें ब्राइट बनाएंगे सेम इसी तरीके से कि कितना प्यारा लग रहा है अभी पूरा बनने के बाद से और भी ज्यादा अच्छा लगेगा अभी फिर से एक लियर में इदर से ले रही हूं और एक लियर उदर से उसके बाद से मैं ब्राइड बताऊंगे आपको इस तरीके से खीचेंगे और ऐसे अंदर की तब से लेके जाएंगे अब से में इसी तरीके तरी दूसरी साइट भी लेंगे ज़िए और बस इतना ही बनना कि अब हमको भ्राइड बनानी मैं नहीं आपको अच्छे से समझ में आ जाये कि फास्ट करने पर कभी बार समझ में नहीं आता है तो सेंटर वाला लेयर मैंने या पर इस तरी के से पकड़ा है स्वरी कैमरा थोड़ा साइड में लग गया था जिसके वज़े से क्लियर दिखतो रहा बड़ थोड़ा साइड हो गया है तो प्लीज डोंट माइंड और यह वाला हेरस्टाइल आप छोटे बालों पर भी कर सकते हो काफी अच्छा दिखेगा जिसका यह लेंद तो नहीं बॉब हेर कट है या फिर इस तरीकी का लुक आ रहा है अभी जो सेंटर से हेर है उस पर भी हम लोग बनाएंगे इसी तरीकी का हेरस्टाइल यह जो बीच का लेयर बचा हुआ है इनको इस तरीके से पकड़ेंगे मैं कैमरा थोड़ा दूर कर देती ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए तो बीच से लेयर मैंने पकड़ा हुआ है सेम इसी तरीके से दोनों साइड के हेर को लेते जाएंगे और ब्रैट बनाते जाएंगे दूसरी सेट भी सेम इसी तरीके से लेना है और ऐसे खीच से जाना है जितना लंबा आपको बनाना है उतना लंबा आप बना के उसके वाइस एक बैक पीन लगा दो में चोटा वाला बैक पीन जो आता है उससे कि यह भी हेरस्टाइल मैंने कहीं से कॉपी ने किया खुद के दिमाग में सोचा और बनाया है तो आप लोग को कैसा लगा जरूर बताएगा कमेंट बॉक्स में और भी मैं इस तरीके का हेरस्टाइल जभी लेटे लेटे सोचते रहते हैं कि कैसे बनाया जा है है थोड़ा हेरस्टाइल बन जाए तो बीच वाले हेरस को ऐसे ही छोड़ देंगे टाइट खीच के तभी थोड़ा-थोड़ा साइड से लेयर को खीच लेंगे ताकि थोड़ा अच्छा सा लुक आ है कि यहाँ पर मैंने यह वाला बैकपिन लिया है और यहाँ पर लगा देंगे इससे आपका हिर्स्टाइल खूले गनि लॉंग टाएम तक टिक्वा रहेगा और मैं इसका फाइनल लोक आप लोको दिखाती हूं भी तो यह देखिए इसका फाइनल लोक है किना प्यारा लग रहा है आपको कैसा लग रहा है जरूर बताएगा कमेंट बॉक्स में गाईज अगर और ओनलाइन दिखाघ। आप लोग को ये मिरा हेरस्टाइल और अच्छा लगा हो तो प्लीज कमेंट बखसे मताई इंस्टाइडी प्रित्वाई 24 आप मुझे वापे मैसेज भी कर सकते हो जिसको ओनलाइन कमें मैस सुरी ओनलाइन ब्यूटी पालव कोश करना हो आप मुझे मैसेज कीजिए मैं वाव